आइए क्लास अब एक कॉन्सेप्ट टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि compare the acidic nature of following compounds. चलिए देखते हैं कि वो कंपाउंड्स कौन से हैं। तो क्लास ये है आपके कंपाउंड्स। अब आप इस वीडियो को एक मिनट के लिए पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। क्लास आई होप आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। अगर हम सब्सटीट्यूटेड Phenol की Acidic नेचर की बात करें तो हमारे दिए गए क्वेश्चंस में जो दो ग्रुप्स हैं उसमें एक तो नाइट्रो है जो कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और ये माइनस आर इफेक्ट शो करता है, जिसकी वजह से ये एसिडिक करेक्टर को इंक्रीज करता है। और दूसरा है एल्काइल ग्रुप जो कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है और ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो करता है, जिसकी वजह से ये एसिडिक करेक्टर को डिक्रीज कर देता है। तो क्लास अगर हम नाइट्रोफिनॉल की बात करें तो वो ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा Phenol से, क्योंकि नाइट्रो ने एसिडिक करेक्टर को इंक्रीज कर दिया है, जबकि Phenol ज़्यादा एसिडिक होगा क्रिजॉल से, क्योंकि क्रिजॉल के केस में एल्काइल ग्रुप ने एसिडिक करेक्टर को डिक्रीज कर दिया है। तो यहाँ से ये बात तो क्लियर हो गई कि जितने भी नाइट्रो ग्रुप वाले हमारे स्ट्रक्चर्स हैं वो ज़्यादा एसिडिक हो जाएंगे Phenol से, और जितने भी हमारे सी एच थ्री ग्रुप वाले स्ट्रक्चर्स हैं वो सब कम एसिडिक हो जाएंगे Phenol से। तो क्लास यहाँ से ये बात क्लियर है कि जितने भी हमारे नाइट्रो ग्रुप वाले स्ट्रक्चर्स हैं वो सभी ज़्यादा एसिडिक होंगे Phenol से, क्योंकि वो सब माइनस आर इफेक्ट शो करेंगे। तो क्लास अब क्वेश्चन ये है कि ऑर्थो, पैरा और मेटा इनमें से कौन ज़्यादा और कम एसिडिक होगा। तो हम जानते हैं कि जो मेटा नाइट्रोफिनॉल है उसमें मेटा पर माइनस आर इफेक्ट नेग्लिजिबल होता है, इसलिए मेटा वाला ऑर्थो और पैरा की तुलना में कम एसिडिक होगा। अब क्लास अगर हम पैरा नाइट्रोफिनॉल और ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल के एसिडिक नेचर को कंपेयर करें तो ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल के केस में नाइट्रो ग्रुप के ऑक्सीजन और OH ग्रुप के हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है, जिसकी वजह से H का निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और इसीलिए जो हमारा ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है वो पैरानाइट्रोफिनॉल की तुलना में कम एसिडिक होता है। तो क्लास ये तो हुई नाइट्रो ग्रुप वाले कंपाउंड्स की बात। अब बात करते हैं उन कंपाउंड्स के बारे में जहां पर सी एच थ्री लगा हुआ है, यानी कि क्रिजॉल के बारे में। तो क्लास क्योंकि सी एच थ्री जो होता है वो हाइपर कंजुगेशन के द्वारा एसिडिक कैरेक्टर को डिक्रीज करता है, तो ये बात तो क्लियर है कि जितने भी हमारे क्रिजॉल्स होंगे वो Phenol से कम एसिडिक होंगे।
अब हमें करना है क्रिजॉल्स का इंटर कंपैरिजन, यानी कि मेटा, पैरा और ऑर्थो क्रिजॉल के बीच में कंपेयर करना है कि कौन ज़्यादा और कौन कम एसिडिक होगा। तो क्लास क्रिजॉल में जो सी एस थ्री है उसका जो डोमिनेंट फैक्टर है जिसकी वजह से वो एसिडिटी को डिक्रीज करता है वो होता है हाइपर कॉन्जुगेशन। और क्लास हाइपर कॉन्जुगेशन मेटा पर वर्क नहीं करता है, तो इसलिए मेटा जो है वो पैरा और ऑर्थो की तुलना में ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा। अब अगर पैरा और ऑर्थो के बीच में कंपेयर करें तो ऑर्थो के केस में C S three O H के ज़्यादा पास होता है, इसलिए उसका जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है और इसीलिए ऑर्थोक्रिजॉल कम एसिडिक हो जाता है एज कंपेयर टू पैराक्रिजॉल। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अगर हमें पैरा और ऑर्थो को कंपेयर करना है तो हम करेंगे थ्रू प्लस आई इफेक्ट।